हेलो एवरीवन, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एक नया टॉपिक जो कि हमारा है कार्स्ट प्रोसेसेस एंड लैंडफॉर्म। तो देखिए, हमने ये syllabus अभी तक कंप्लीट कर लिया है और आज जब हम कवर करेंगे कार्स्ट प्रोसेस एंड लैंडफॉर्म, तो ये हमारा सिर्फ नेट syllabus में दिया गया है। देखिए, ठीक है, तो हमारा ये, ये गेट और जीएसआई के लिए उतना खास इंपॉर्टेंट नहीं, फिर भी ये हमेशा थोड़ा मोड़ा कहीं ना कहीं से पूछ लेता है, तो आपको इसको अच्छे से पढ़ लेना है। तो देखिए, नेट syllabus में के अकॉर्डिंग यहाँ पर हमारा दिया गया और इसको हम दो बुक से फॉलो करेंगे। हमारा एक टॉपिक हमारा वो है RICHARD JOHN HUGGETT और एक हमारा यहाँ पर बुक आएगा SUMMERFIELD बुक का, जो हम पहले से फॉलो करते आ रहे हैं, तो इसमें कोई भी दिक्कत हमें ना होगी। ओके, सो ये हो गया हमारा और हमने ये सब अभी तक कंप्लीट किया है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहाँ पर जाके उसे ज्वाइन कर लीजिए। मैं आपको वहाँ पर पीडीएफ जो है प्रोवाइड करवा दूँगा। हम्म, टेलीग्राम चैनल का लिंक है, आप जाकर वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, सो देख लीजिए, यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर 14 RICHARD JOHN HUGGETT book का और फिर SUMMERFIELD बुक का कुछ रैंडम पेजेस हैं जिसको मैं आपको वहाँ पर ये टिक मार दिया हूँ, आप उसको बस पढ़ लीजिएगा। ओके, सो चलिए बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। ओके, लेट्स स्टार्ट। सो इस चैप्टर में अगर देखें तो हमारा क्या क्या मेनली पढ़ेंगे हम, तो the nature of soluble rock terrain, the dissolution of limestone, landforms formed on limestone और फिर landform formed within limestone. ठीक है, तो हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और देखिए, कुछ रॉक हमारे होते हैं जो एसिड जब उसमें पड़ेगा तो हमारा वो अल्टर हो जाएँगे, जैसे कि लाइमस्टोन, मतलब वो डिजॉल्व होना स्टार्ट हो जाएगा। और कुछ रॉक ऐसे होते हैं अगर उसमें हमारा एसिड अटैकिंग रॉक भी पड़े, मतलब एसिड अटैकिंग कुछ हो, तब भी हमारा वो किसी टाइप का भी चेंजेस नहीं दिखाएँगे। तो इस टाइप की वजह से हमारा यहाँ पर बहुत ही अलग अलग टाइप के लैंडफॉर्म हमारा ग्राउंड सरफेस पे और ग्राउंड सरफेस के नीचे अंडरग्राउंड रॉक जो मौजूद है उसमें भी हमें बहुत ही अलग अलग टाइप के लैंडफॉर्म्स देखने को मिलते हैं। इसी में ही हम इसको कार्स्ट लैंडस्केप में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कार्स्ट हमारा ये होता क्या है, कार्स्ट लैंडफॉर्म। सो, हमारा कार्स्ट जो है ये एक जर्मन फॉर्म है, इंडो यूरोपियन वर्ड, जिसका मतलब होता है रॉक। हम्म, और इटालियन टर्म में हम यही कार्स्ट को हम क्या बोलते हैं, कार्सो बोलते हैं, और स्लोवेनियन में क्रास। तो स्लोवेनिया में जो ये क्रास मतलब हुआ, ये क्या होता है, बेयर स्टोनी ग्राउंड इसका मतलब होता है। ओके, तो अगर हमारा GEOMORPHOLOGY टर्म में अगर देखें तो कार्स्ट आखिर होता क्या है, तो कार्स्ट जो है ये एक टेरेन है जहाँ पर रॉक जो प्रेजेंट, जो ऊपर सरफेस के ऊपर जो रॉक प्रेजेंट है हमारा, ठीक है, और सरफेस के अंडरग्राउंड में जो हमारा रॉक प्रेजेंट है वो हमारा वाटर के डिजॉल्विंग एक्शन के वजह से अब ऊपर जो ग्राउंड मतलब रॉक प्रेजेंट है और जो अंडरग्राउंड में हमारा रॉक जो प्रेजेंट है वो दोनों अल्टर चेंज होना स्टार्ट हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमें अलग-अलग टाइप का लैंडफॉर्म वहाँ पर अलग-अलग टाइप का ड्रेनेज जिसकी वजह से हमें देखने को मिलता है। तो ऐसा किस लिए होता है हमारा ये, क्योंकि लाइमस्टोन जो है एक बहुत ही अच्छा कार्स्ट रॉक है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए मतलब कार्स्ट मतलब जो फीचर्स होंगे वो सबसे अच्छा कौन से रॉक में दिखाए जाएंगे, तो हमें क्या बोलेंगे वो कि लाइमस्टोन ही वैसा एक रॉक है जिसमें सबसे अच्छा हमें वो देखने को मिलेगा। ऐसे भी बहुत सारे रॉक हैं जिसको हमारा वाटर के वजह से कुछ मतलब कुछ एक्सटेंट तक वो डिज़ोल्व हो जाते हैं, मतलब सॉल्युबल हो जाते हैं, लेकिन जितने अच्छे तरीके से हमारा लाइमस्टोन हो पाता है उतने अच्छे तरीके से हमारा और कोई भी रॉक नहीं हो पाता है। लेकिन देखिए हमारा जो कार्स्ट है यह हमारा अलग अलग टाइप में यहाँ पे फॉर्म कर सकते हैं। कार्स्ट में फॉर्म इन इवापोराइट्स, जैसे कि जिप्सम और हेलाइट। तो आप ये भी टर्म याद रखिएगा अच्छे अभी से कि इवापोराइट का जहाँ भी एग्जाम नाम है तो इवापोराइट का ही एग्जाम्पल हमारा जिप्सम और हेलाइट है। तो आप ये जो टर्म है इसको थोड़ा याद रखिएगा। और इन सिलिकेट्स जैसे कि हमारा सैंडस्टोन हो गया, क्वार्जाइट हो गया, हम्म, तो यहाँ पर भी हमें मतलब कार्स्ट फीचर्स देखने को मिलते हैं। तो देखिए हमारा जो लाइमस्टोन है वो कैसा रॉक है, हमारा वो है सेडिमेंट्री रॉक। तो हमें कार्स्ट फीचर्स जो है मेनली हमें सेडिमेंट्री रॉक में देखने को मिलते हैं, लेकिन हमें ये इग्नियस रॉक, मेटामॉर्फिक रॉक ऐसे यहाँ पर भी देखने को मिल सकते हैं, लेकिन कुछ ही फेवरेबल कंडीशंस होते हैं उसका। And in some basalts and granites under favourable conditions. Okay, तो सबसे पहले आप देख लीजिए कि हमारा इस टाइप के रॉक जो होते हैं, जो हमारा मतलब ओरिजिनली तो नहीं है, मतलब जैसे जैसे हमारा लाइमस्टोन है उस तरीके से नहीं है, लेकिन हमारा कुछ रॉक है जैसे karst features may also form by other means, जैसे क्या क्या, वेदरिंग की वजह से हो रहा है, हाइड्रोलिक एक्शन की वजह से हो रहा है, टेक्टोनिक मूवमेंट्स, मेल्ट वाटर, फिर हमारा evacuation of molten rock lava, ये सब फीचर्स के वजह से अगर हमारा रॉक में हमारा चेंजेस आते हैं तो उस टाइप के मतलब फीचर्स को हम फिर क्या बोलेंगे, हम उसे कार्स्ट नहीं बोल के हम उसे क्या बोलेंगे, सूडो कार्स्ट बोलेंगे। हम्म, मतलब कार्स्ट के जैसे ही दिखने वाला, हम्म, सूडो कार्स्ट बोलेंगे। As solution is not the dominant process in in their development. तो आप सब फिर देख लीजिए ये टेबल है, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन उससे पहले आपको एक बात बताता हूँ कि यहाँ पर देखिए क्या क्या कंडीशंस दरकार होता है हमें कार्स्ट टोपोग्राफी को फॉर्म करने के लिए। तो वहाँ पर जिस रीजन में हमारा कार्स्ट टोपोग्राफी फॉर्म होता है तो वहाँ का जो रॉक प्रेजेंट होता है वहाँ का रॉक हमारा वाटर सॉल्युबल रॉक्स होना चाहिए। वाटर सॉल्युबल रॉक्स में जैसे हमारा लाइमस्टोन, हम्म, ठीक है, तो लाइमस्टोन जैसे सरफेस पे और सब सरफेस जो प्रेजेंट हैं, या फिर डोलोमाइट, मेनली लाइमस्टोन ही आप ध्यान रखिए, और डोलोमाइट जो कि हमारा कैल्शियम कार्बोनेट में रिच हैं, तो वहाँ पर वाटर सॉल्युबल रॉक, मतलब वहाँ पर अगर वाटर अगर पड़े तो हमारा रॉक जो है वो सॉल्युबल होना स्टार्ट हो जाए, इस टाइप के रॉक प्रेजेंट होना चाहिए। और हमारा वहाँ पर जो रॉक है वो पोरस नहीं होना चाहिए। पोरस होगा तो क्या होगा हमारा, देखिए पोरस होगा तो यहाँ पर अगर रॉक में पानी गया तो डायरेक्ट वो नीचे आ जाएगा। हम्म, तो इसके वजह से यही बोला जाता है कि हमारा रॉक जो है वो पोरस नहीं होना चाहिए। डायरेक्ट नीचे आ जाएगा तो वेदरिंग तो नहीं होगा, मतलब किसी भी टाइप का यहाँ पर चेंजेस नहीं होगा। हम्म, तो मेनली इसीलिए यहाँ पर ही बोला गया है। तो अगर यहाँ पर ही पोरस नहीं होगा तो यहाँ पर ही वाटर स्टे करेगा, जिसके वजह से फिर हमारा वाटर डिजोल्व करना स्टार्ट कर देगा। डिजोल्विंग वाटर की वजह से फिर हमारा जो है रॉक टू अल्टर्ड हो जाएगा। और फिर देखिए क्या कंडीशन है, वहाँ पर जो हमारा रॉक प्रेजेंट होगा वो परमेबल होना चाहिए लेकिन, ठीक है। फिर डेंस, क्रैक, वेल जॉइंटेड होना चाहिए, हम्म, और थिनली बेडेड। वेल जॉइंटेड मतलब अलग अलग डिस्टेंस में, मतलब रॉक जो प्रेजेंट है हमारा वो डिस्टेंस में प्रेजेंट होना चाहिए, यहाँ पर ही बड़ा बड़ा जॉइंट होना चाहिए, क्रैक होना चाहिए, जो भी हो इस टाइप का यहाँ पर ही हमारा प्रेजेंट रहना चाहिए, ठीक है, समझ गए होंगे आप। नाउ यहाँ पर फिर देखिए हमारा जहाँ पर जो रीजन प्रेजेंट है, जहाँ पर हमारा जो रॉक पाए जाएंगे उस रीजन में हमारा perennial source of water, perennial source of water क्या होता है, मतलब यहाँ पर कंटिन्यूस फ्लो ऑफ वाटर, पूरा बारह महीने यहाँ पर एक कंटिन्यूस फ्लो ऑफ वाटर वहाँ पर होना चाहिए। ओके, फिर हमारा जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि region have a low water table to allow the formation of conspicuous features. Okay, तो ये हो गया हमारा एक। फिर यहाँ पर जो रीजन मौजूद है यहाँ पर हमारा लगभग मॉडरेट टू एबंडेंट रेनफॉल यहाँ पर होना चाहिए, जिसकी वजह से क्या होगा, हमारा सोलवेंट एक्शन ऑफ वाटर होगा यहाँ पर और हमारा रॉक का सॉल्यूशन, मतलब वहाँ पर रॉक जो है चेंजेस होंगे। तो ये किस टाइप से होते हैं, इनका मैकेनिज्म क्या है, तो इसको पहले देख लेते हैं कि देखिए ये हमारा लाइमस्टोन है। अब लाइमस्टोन में एक क्रैक प्रेजेंट है, यहाँ पर जो प्रेजेंट है, यहाँ पर क्रैक जॉइंट प्रेजेंट है हमारा। तो ये जो वाटर हुआ, हम्म, तो वाटर जब इसको दोनों एक दूसरे के एक साथ मिलेंगे तो क्या होगा, हमारा ये क्रैक और जॉइंट्स की वजह से ही हमारा जो वाटर यहाँ से फ्लो करेगा और इसी को ही हमारा ये डिजॉल्व करते करते केमिकल वेदरिंग की वजह से हमारा रॉक जो है फिर वेदर्ड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ इसी टाइप के फीचर्स को हम क्या बोलते हैं, यहाँ पर एक कास्ट बोल रहे हैं। तो नॉर्मली कुछ होता नहीं, आप समझ गए होंगे उम्मीद है मुझे। नाउ फिर हमारा देख लेते हैं ये टेबल, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट टेबल है, आप इसको अच्छे से थोड़ा पढ़ लीजिएगा और याद रखिएगा। ओके, तो कास्ट फीचर में देखिए सबसे अगर इंपॉर्टेंट अगर पूछा जाए, आपको ये चारों ऑप्शन में दिया जाए और पूछा जाए कि हमारा सबसे अच्छा कास्ट फीचर किस में डेवलप होगा, हम्म? तो आप कौन सा बोलिएगा, लाइमस्टोन ही बोलिएगा। ओके, तो लाइमस्टोन हो गया, फिर हमारा dolomite, other carbonate rocks, evaporite जैसे जिप्सम, हेलाइट, सिलिकेट रॉक, ये सब, ये सब हमारा क्या होंगे, ये कास्ट फीचर्स में आएंगे, जो हमारा कास्ट फीचर्स में डेवलप होते हैं। और कौन-कौन से प्रोसेस से होते हैं आपको उसको भी ध्यान रखना पड़ेगा। एग्जाम्पल याद दरकार रखने का दरकार नहीं है, आप बस फॉर्मेटिव प्रोसेस, किस प्रोसेस से हमारा ये फॉर्म हो रहे हैं, ये बाइकार्बोनेट सॉल्यूशन से हमारा लाइमस्टोन, डोलोमाइट और अदर कार्बोनेट रॉक्स ये फॉर्म होते हैं। और डिसॉल्यूशन की वजह से हमारे इवापोराइट्स और सिलिकेट सॉल्यूशन की वजह से सिलिकेट रॉक्स हमारा ये सब जितने प्रेजेंट है वो सब होते हैं। और सूडो कास्ट देखिए, सूडो कास्ट हमारे यहाँ पर क्या हो गया, basalts, hmm, ice, soil, moist rock, hmm, sandstone, फिर हमारा लिथोलॉजी, ठीक है, ये सब हमारे जितने प्रेजेंट है ना यहाँ पर, ये सब थोड़ा एक बार आप देख लीजिएगा किस वजह से क्या हो रहा है। तो ये जो टेबल है सूडो कास्ट और कास्ट का, ये काफ़ी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, नाउ हमारा ये हो गया, okay clear, okay fine. Now आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए ये हमारा, आप इसको याद करके रखे रहिएगा क्या है क्या नहीं है। हमारा ये क्लासिफिकेशन ऑफ कार्बोनेट रॉक्स है, ये अभी मैं नहीं पढ़ाऊंगा, ये हमारा सेडिमेंट्री में हम इसको पढ़ लेंगे, लेकिन आप इसको एक बार फिर भी देख लीजिएगा, एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है ये सब कि हमारा यहाँ पर क्या कैल्शियस डोलोमाइट, ये सब ब्लैंक्स में भी दे देता है कि ये क्या है, ये सब जगह दे देगा, और ये हमारा एक तो ब्लैंक में से दे देगा कि ये क्या है, इसको पहचानो आप। हम्म, ये लाइमस्टोन, हाँ हमारा इम्प्योर कहाँ पर है और प्योर कहाँ पर होगा। हम्म, तो देखिए लाइमस्टोन प्योर हमें यहाँ पर मिलेगा, इम्प्योर यहाँ पर।
डोलोमाइट प्योर यहाँ पर, डोलोमाइट इम्प्योर, तो इस टाइप के भी यहाँ पर ही क्वेश्चंस आ सकते हैं। ओके, तो आप इसको ध्यान में रखिएगा। तो लाइमस्टोन आखिर होता क्या है? तो लाइमस्टोन एक ऐसा रॉक है जिसमें हमारा लगभग 50% कम से कम कैल्शियम कार्बोनेट हमें देखने को मिले और which occurs largely as the mineral calcite and rarely as aragonite. तो आप इस बात को भी ध्यान रखना है। तो प्योर लाइमस्टोन जो होता है उसमें लगभग 90% कम से कम कैल्साइट होना चाहिए। और फिर डोलोमाइट देखिए, डोलोमाइट एक रॉक है जिसमें लगभग पच-, मतलब कम से कम 50% कैल्शियम मैग्नीशियम कार्बोनेट होना चाहिए। हम्म, तो इसी टाइप के मिनरल को हम क्या बोलते हैं, डोलोमाइट। और प्योर डोलोमाइट को हम डोलो स्टोन्स भी बोलते हैं। और ये डोलो स्टोन जो है हमारा, फिर डोलो स्टोन, ड्रिप स्टोन, फिर हमारा और एक तो ड्रॉप स्टोन्स, ये तीनों के बारे में आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो डोलो स्टोन के बारे में पढ़ लिए, क्या होता है ये प्योर डोलोमाइट को हम डोलो स्टोन बोलते हैं, जिसमें हमारा लगभग 90% जो है अगर डोलोमाइट प्रेजेंट हो तो। और डोलोमाइट क्या, कैल्शियम मैग्नीशियम कार्बोनेट, ओके, समझ गए ना। नाउ वही carbonate rocks of intermediate composition, जैसे कि प्योर लाइमस्टोन और प्योर डोलोमाइट, हम्म, ऐसे बहुत सारे नाम दिए गए हैं, including magnesium limestone, dolomitic limestone और कैल्शियम लाइमस्टोन। तो आप ये समझ गए होंगे क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। और फिर हम देखते हैं अभी कास्ट और सूडो कास्ट प्रोसेसेस किस तरीके से हमारा होते हैं। देखिए ये हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है। ट्रू कास्ट क्या होता है, होलो कास्ट, फ्लूवियो कास्ट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है नहीं, एग्जाम में इससे हमारा क्वेश्चन मेनली पूछा नहीं जाएगा। लेकिन आपको ये याद रखना पड़ेगा कि आखिर होता क्या है, ये किस तरीके से होते हैं, तो इसको हम एक बार देख लेते हैं। ओके, देखिए ट्रू कास्ट जो होता है ये हमारा डिनोट करता है कि हमारा वहाँ पर जो सॉल्यूशनल प्रोसेस के वजह से बहुत सारे अमाउंट के लैंडफॉर्म डेवलप हो रहे हैं, तो वहाँ पर हमारा सॉल्यूशनल प्रोसेस वहाँ पर डोमिनेट करता है। तो इस टाइप का हम क्या बोलेंगे, ट्रू कास्ट। और होलो कास्ट क्या होता है, जैसे कुछ एरिया प्रेजेंट जैसे कि सदर्न चाइना और इंडोनेशिया, वहाँ पर जितने प्रोसेस हैं वो हमारा मतलब सारे के सारे कास्ट प्रोसेस के वजह से हमारा वहाँ पर लैंडफॉर्म डेवलप होते हैं, ठीक है। सारे के सारे लैंडफॉर्म जो वहाँ डेवलप हैं सिर्फ कास्ट प्रोसेस की वजह से वहाँ डेवलप होते हैं। तो इस टाइप के एरिया को हम क्या बोलते हैं, होलो कास्ट बोलते हैं। ओके, नाउ फ्लूवियो कास्ट क्या होता है, जहाँ पर सॉल्यूशन और स्ट्रीम एक्शन के वजह से हमारा वहाँ पर दोनों एक साथ काम करें और फिर वहाँ पर लैंडफॉर्म का डेवलपमेंट हो, तो उसको हम फ्लूवियो कास्ट बोलेंगे। उसी तरीके से ग्लेशियो कास्ट कब बोलेंगे, जहाँ पर हमारा ग्लेशियल और कास्ट प्रोसेस एक साथ काम करें, जैसे कि हमारा कनाडा में मेनली देखा जाता है। और फिर थर्मोकास्ट, थर्मोकास्ट क्या है, ये एक इरेगुलर टेरेन है जो कि प्रोड्यूस कैसे होते हैं, by the thawing of ground ice in periglacial environment, और हमारा वो स्ट्रिक्टली कास्ट और सूडो कास्ट होते हैं एंड इसमें नहीं होते हैं, बट इस topography superficially similar to karst topography, ठीक है। तो थर्मोकास्ट क्या हो गया, आपको याद रखना है कि थर्मोकास्ट एक इरेगुलर टेरेन है जो कि प्रोड्यूस्ड किसके वजह से होता है, हमारा by the thawing of grind ground ice in periglacial environment. इस बात, ये जो लाइन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसको ध्यान दीजिए और एक बार कि थर्मोकास्ट क्या है, ये प्रोड्यूस किस मतलब थर्मोकास्ट एक इरेगुलर टेरेन है जो कि प्रोड्यूस होते हैं by the thawing of ground ice in periglacial environment. और वो स्ट्रिक्टली हमारा कास्ट और सूडोकास्ट बिल्कुल नहीं होते हैं, लेकिन उसका जो टोपोग्राफी होता है वो सिमिलर हमारा कास्ट टोपोग्राफी की वजह से होता है, मतलब जैसे होता है, ठीक है। तो समझ गए थर्मोकास्ट क्या होता है। नाउ फिर हमारा, हमारा एपिकास्ट, कास्ट ड्रेनेज सिस्टम जो होते हैं are a key to understand many karst features. तो from a hydrological stand point karst हमारा दो भाग में डिवाइड किया गया है, उसे दो जोन में सिमिलरली डिवाइड किया गया है, जो कि पहले क्या है, karst is divide into the surface and near surface zones और एपिकास्ट, हम्म, और हमारा एक फिर आता है and the sub surface zone जिसे हम एंडोकास्ट बोलते हैं। तो एपिकास्ट क्या हो गया, जो हमारा सरफेस के ऊपर प्रेजेंट है फीचर्स, और हमारा जो, अ, एंडोकास्ट क्या हो गया, तो हमारा सरफेस के नीचे। तो ये जो टर्म है एपिकास्ट और एंडोकास्ट थोड़ा सा याद रखिएगा। तो एपिकास्ट क्या होता है, जहाँ पर हमारा ऑब्वियसली सरफेस के ऊपर प्रेजेंट है तो सरफेस और सॉइल यहाँ पर प्रेजेंट होगा, and the regolith and enlarge features जैसे कि सब कुटानियस जोन। ओके, फिर एंडोकास्ट क्या होता है, ये हमारा भी, अ, सिमिलरली है, अ, endokarst is similarly divide into two parts, हमारा दो भाग में से डिवाइड किया गया है, कौन कौन सा। सबसे पहला है the vadose zone of unsaturated water flow and the phreatic zone of saturated water flow. तो आप इस बात को ध्यान रखना है कि हमारा एंडोकास्ट क्या है, ये सिमिलर है, अ, it's similarly divide into two parts, उसी को भी दो भाग में डिवाइड किया गया है। सबसे पहला है vadose zone of unsaturated water flow, मतलब जहाँ पर अनसैचुरेटेड वाटर फ्लो हो रहे हैं आपको याद रखना है कि वहाँ पर हमारा वाडो जोन होगा, और जहाँ पर ही हमारा, अ, सैचुरेटेड वाटर फ्लो हो रहा है वहाँ पर हमारा फ्रेटिक जोन, और वाइस वर्सा जहाँ पर फ्रेटिक जोन हो रहा है तो हमारा वहाँ पर सैचुरेटेड वाटर फ्लो। तो आप इस बात को ऐसे याद रखिएगा। तो in the upper portion of हमारा वाटर जोन क्या होता है, threads of water in the subcutaneous zone combined to form percolation stream and this region is called percolation zone. Okay, थोड़ा मोड़ा ये टर्म जो है थोड़ा सा आप इसको याद रख लीजिएगा। ओके, ओके फाइन। नाउ हमारा लाइमस्टोन, डोलोमाइट और इवापोराइट ये सब क्या-क्या होते हैं और कैसे कैसे कब कब फॉर्म होते हैं यहाँ पर ही दिया गया है, तो आप इसको देख लीजिएगा। हमारा उतना खास इंपॉर्टेंट है नहीं तो हम इसको नहीं पढ़ेंगे, हम्म, जो कि मैं थोड़ा मोड़ा आपको पहले ही बता चुका हूँ कैसे क्या हो रहा है। ओके, फिर हमारा सिलिकेट रॉक्स में क्या क्या इंपॉर्टेंट है, जैसे कि हमारा पहले ही बता चुका हूँ उस क्वार्जाइट वो सब यहाँ पर ये सब हमारा आएगा। तो ओके, तो ये हमारा उतना भी इंपॉर्टेंट नहीं है तो मैं भी इसको इग्नोर कर रहा हूँ। नाउ हमारा यहाँ पर ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ये फीचर्स जो है, ये जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको अच्छे से याद रखना पड़ेगा। मेनली हमारे इसी से क्वेश्चंस आएंगे। तो सरफेस कास्ट फॉर्म्स हमारे ये क्या होते हैं, तो सरफेस हमारे क्या क्या फीचर्स हमारे डेवलप होंगे, देखिए जैसे हमारा ये डोलाइन, पोनोर, उवाला, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, आप इसको अच्छे से याद रखिएगा कि हमारा ये कास्ट टोपोग्राफी में आ रहे हैं। ओके, नाउ हमारा यहाँ पर देखिए स्टेलेक्ट अंडरग्राउंड में देखिएगा, ये तो हमारा सरफेस फीचर हो गया। ये फिर अगर अंडरग्राउंड देखिएगा तो यहाँ पर स्टेलेक्टाइट, स्टेलेगमाइट, ठीक है, तो इस टाइप के यहाँ पर फीचर्स में देखने को मिलेंगे। पोलजे काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर्स है। ओके, फिर हमारा karst cone, karst towers, floating and grooving, limestone pavement, ये जो दिख रहा है किस टाइप से, भाई साहब राइट रॉन्ग खेल देंगे इसमें। <laughs> इस टाइप का फीचर्स हो जाता है, ठीक है, ओके फाइन। नाउ तो इसको क्या क्या होते हैं इसको पहले हम देख लेंगे। तो सरफेस कास्ट फॉर्म में सबसे पहले हम देखते हैं कि क्या बेयर कास्ट। तो बेयर कास्ट क्या होता है, जहाँ पर हमारा बेड रॉक जो है वो बहुत ज़्यादा एक्सपोज्ड है एटमॉस्फेयर में, मतलब वो एटमॉस्फेयर में अगर देखें तो बहुत ज़्यादा अमाउंट का वहाँ पर अगर रॉक में दिख रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे, बेयर कास्ट बोलते हैं। और वही कवर्ड कास्ट कब बोलेंगे, जहाँ पर हमारा बेड रॉक जो है वो हार्डली एक्सपोज होता है एटमॉस्फेयर में, ठीक है। तो इस बात को आप थोड़ा ध्यान में रखिएगा। ओके ना फ्री कास्ट ये क्या हो गया, फिर इम्पाउंडेड कास्ट ये क्या है, वही सब थोड़ा आप देख लीजिए ये क्या है। कि हमारा फ्री कास्ट देखिए, जहाँ पर हमारा किसी भी ड्रेन जो होंगे पानी का वो डायरेक्टली हमारा सी में पहुँच जाएंगे। लेकिन इम्पाउंडेड कास्ट में क्या होता है, वहाँ पर जो है वो इम्पर्वियस रॉक से पूरा घिरे रहता है और उसे बहुत ही हाइड्रोलॉजिकल सिस्टम, मतलब अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट हाइड्रोलॉजिकल सिस्टम के वजह से वो उसके सी तक पहुंचना पड़ता है। तो इस बात का ध्यान में रखिएगा। कैरन, कैरन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है। तो कैरन एक अम्ब्रेला टर्म है, अम्ब्रेला याद रखिए, which comes from the Germany to cover an elaborately diverse group of small scale solutional features and sculpturing found on limestone and dolomite surface exposed at the ground surface और इन केव्स। तो स्मॉल स्केल सॉल्यूशनल फीचर्स हमारे जो बन रहे हैं, या फिर लाइमस्टोन से वजह स्कल्पचर मूर्ति वूर्ति बनाते हैं, या फिर डोलोमेटिक सरफेस की वजह से जैसे कि हमारा ग्राउंड सरफेस में केव्स बन जाता है और वो केव्स में हमारे भाई साहब शेर शेर रहते हैं, ठीक है। तो इस टाइप के जो एरिया मतलब प्रेजेंट रहते हैं उसको हम मेनली जो है कैरन बोलते हैं। तो वाइड स्पोर्ट मतलब सॉरी वाइड स्प्रेड हमारा अगर हो जाए expose tracts of karren on pavements and other extensive surfaces of calcareous rock, तो उसे हम क्या बोलेंगे, कैरन फील्ड बोलते हैं, ठीक है, मतलब कैरन फील्ड। तो हमारा ये डोलाइन, पोनोर, उभाला, ये सब क्या क्या है इसको नीचे में दिया गया है, मैं आपको अच्छे से लिखाया हूँ तो आप वहाँ पर देख लीजिएगा। ओके, तो पहले यहाँ पर देखिए, सबसे पहले स्मॉल लाइमस्टोन जो हमारे लैंडफॉर्म हो रहे हैं due to the produced by the solution, micro rills, ये सब क्या क्या फीचर्स थोड़ा सा इसको देख लेगा। Micro pits, micro rills, solution ripples और फ्लूटेड स्कैलॉप्स, सॉल्यूशन फ्लूइड्स, ये सब उतना इंपॉर्टेंट तो है नहीं, लेकिन आप फिर भी इसको एक दो बार देख लीजिएगा तो अच्छा रहेगा। पता नहीं कहाँ से क्या मन चढ़ा भाई साहब लोगों का, तो गिरा दिए। ये किस टाइप का क्वेश्चन इसमें से बन सकता है, तो मैं आपको पहले बता दूं कि बेयर लाइमस्टोन फॉर्म है ये, हम्म, और फिर ये सरफेस वेटिंग, तो ये जो हो रहा है ये सब इतने सारे फीचर्स हमारे हो जो सरफेस वेटिंग में। और फिर यहाँ पर देखिए, और हमारा बेयर लाइमस्टोन फॉर्म तो ये भी है, लेकिन यहाँ पर एक कंसनट्रेटेड सरफेस रन ऑफ, और ये जो टर्म है ना ग्राइक्स, क्लिंट्स, ये हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो आप इसको भी ध्यान में रखिएगा। फिर हमारा पार्टली कवर्ड फॉर्म्स में क्या क्या हो रहे हैं, हमारा यहाँ पर सॉल्यूशन पीट, सॉल्यूशन पेन्स, Solution notches, underground solution runnels, तो ये जो है ये भी हमारा थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो टर्म्स कहाँ से आ रहे हैं, यही सब मेनली हमारा GEOMORPHOLOGY में पूछा जाता है, हमारा मैथ्स और फॉलोइंग करके। फिर पॉलीजेनेटिक फॉर्म्स में हमारा क्या क्या आ जाएंगे, कैरन फील्ड्स, लाइमस्टोन पेवमेंट, हम्म, तो ये सब जो टर्म है ये थोड़ा सा कहाँ कहाँ से आ रहा है बस उतना बस याद रखना है, कुछ ज़्यादा मतलब अंदर घुसना नहीं है। ओके फाइन। नाउ फिर हमारा यहाँ पर देखते हैं माइक्रोफिशर स्प्लिट करें, यहाँ पर क्या क्या मैं आपको बता दिया हूँ, ये सबको मैं आगे आपको बता दूंगा क्या है। हम्म, यहाँ पर नीचे लिखा गया है तो मैं आपको यहाँ पर सिंपल भाषा में बता दूंगा। फिर हमारा यहाँ पर देखिए लार्ज स्केल ग्राइक्स वेरियसली टर्म जिसे हम बोगाज बोलते हैं, ठीक है। अगर ग्राइक्स हमारा ग्राइक्स क्या है पहले उसको देख लेते हैं, ठीक है, फिर बाद में उसको पढ़ेंगे हमारा। ओके वेट, मैं यहाँ पर कहाँ है, कहाँ गया, कहाँ गया, वेट, हाँ आ गया। जो सरफेस फीचर्स यहाँ पर ही फॉर्म हो रहे थे ना, वहाँ पर ये सब, ये सब फीचर्स हमारा फॉर्म होते हैं, जैसे कि सिंक होल्स और सॉल्यूशन सिंक्स। तो ये क्या होते हैं, सिंक होल आप कब बोलेंगे, जहाँ पर हमारा सपोज कीजिए स्मॉल टू मीडियम साइज या फिर राउंड टू सब ग्राउंड सब राउंडेड सैलो डिप्रेशंस आपको देखने को मिले। जिस टाइप का फनल होता है ना, फनल जानते हैं, जहाँ से तेल जो भरते हैं भाई साहब, ऐसे इस टाइप से जो फनल होता है हमारा, हम्म, इसे तेल भरते हैं ना, तो इसी टाइप का यहाँ पर जो स्ट्रक्चर हो वो ऐसे डेवलप हो और ऐसे इस टाइप का यहाँ पर नीचे जैसे जाएंगे तो ये फनल शेप का हमारा बनते जाएगा। तो इसी टाइप के स्ट्रक्चर को हम मेनली क्या बोलते हैं, सिंक होल्स बोलते हैं। और ये काफ़ी स्मॉल साइज में होता है, हम्म, तो small to medium size, round to sub rounded shallow depression जो होंगे उसे हम क्या बोलेंगे, sink hole, which form on the surface of limestone at a point of weakness, जहाँ पर ये वीकनेस प्रेजेंट होगा, हम्म, और केमिकल वेदरिंग की वजह से हमारा वहाँ पर क्या होगा, सर, मतलब लाइमस्टोन वहाँ पर मतलब होल बन जाएगा, डिप्रेशन एक हो जाएगा उस जगह पे। तो और फिर जैसे ही हमारा हम्म, सिंक होल का साइज बढ़ेगा तो उसे हम क्या बोलेंगे, सॉल्यूशन सिंक्स। ध्यान दीजिए मैं क्या बोल रहा हूँ, सिंक होल, सिंक होल क्या हो रहा है, जब उसका साइज जो है छोटा है, वो हमारा वही जो है हमारा, फिर वही साइज अगर बड़ा हो जाए तो उसे हम क्या बोल रहे हैं, सॉल्यूशन सिंक्स बोलते हैं, ठीक है। फिर हमारा ये क्या है, सिंक होल, और सिंक होल क्या होते हैं, it is an opening more or less circular at the top, ठीक है, more or less circular at the top and funnel shape towards the bottom, मैं आपको पहले बता चुका। और ये जो होल्स हैं, these holes grow in size through continuous solvent action. और जो फिर होल प्रेजेंट होंगे, ये जो प्रेजेंट है, ये धीरे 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 कंटिन्यूस सॉल्वेंट एक्शन की वजह से बढ़ते रहते हैं, ठीक है। तो आप इसको उम्मीद है समझ गए होंगे। ओके फाइन। नाउ नीचे पढ़ते हैं हमारा कार्स्ट विंडो। ये कार्स्ट विंडो आखिर होते क्या हैं, जब भी हमारा एडजॉइनिंग, मतलब यहाँ पर एक सिंक होल प्रेजेंट है, यहाँ पर एक सिंक होल प्रेजेंट है, यहाँ पर एक सिंक होल प्रेजेंट है, तो एक जब number of adjoining sink hole एक साथ आके कोलैप्स कर जाएंगे, मतलब एक साथ आके मिल जाएंगे, ठीक है, तो हमारा यहाँ पर क्या होगा, एक बहुत ही फॉर्म, एक ओपन ब्रॉड एरिया फॉर्म हो जाएगा, जिसे हम क्या बोलेंगे, कार्स्ट विंडो। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हमें, तो आप इसको याद रखिए। कार्स्ट विंडो क्या होता है, जब हमारा एडजॉइनिंग सिंक होल्स जो एक साथ आकर अगर कोलाप्स कर जाएँ, एक साथ अगर मिल जाएँ और फिर यहाँ पर क्या होंगे, फिर वो एक बहुत ही ओपन ब्रॉड एरिया फॉर्म करेंगे, जिसे हम क्या बोलेंगे, कास्ट विंडो बोलेंगे। नाउ हमारा गैलरी और शाफ्ट क्या होता है उसको हम पहले बाद में देखेंगे। हम्म, जैसे बता देता हूँ आपको, एक केव ऊपर प्रेजेंट है हम्म, और एक केव जो है नीचे प्रेजेंट है, मतलब ग्राउंड के, और जो ये दोनों को हमारा जो कनेक्ट करेगा तो इसे हम क्या बोलेंगे, शाफ्ट बोलते हैं। When two caves are connected vertically, अगर वही हमारा केव्स जो है मतलब जो फीचर्स ऐसे हैं यहाँ पर अगर इसको वर्टिकली मतलब सॉरी हॉरिजॉन्टली अगर इसे ज्वाइन करता है तो इसे हम क्या बोलेंगे, गैलरी। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ईजी है, तो आप इसको थोड़ा सा याद रखिएगा, मैं फिगर की वजह से देख के बता दूंगा आगे क्या है क्या नहीं है, ठीक है। तो नाउ इन सिंकिंग क्रीक्स और बोगास ये आखिर होते क्या हैं, तो इन ए वैली हमारा क्या होता है, water often gets lost through cracks और फीचर्स इन द बेड। तो बेड में हमारा जो क्रैक्स और फीचर्स जो फीचर हमारे यहाँ पर डेवलप है ना, उसके वजह से क्या होता है, हमारा वाटर जो लॉस हो जाता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, सिंकिंग क्रिक्स बोलते हैं। And if their tops are open, अगर उसका जो टॉप होगा अगर वो खुला रहेगा तो उसे हम क्या बोलेंगे, बोगास बोलेंगे, ठीक है। तो ये बोगास ये टर्म जो थोड़ा मोड़ा याद रखिए आप, फिर मैं आपको बता रहा हूँ। फिर डोलाइन, डोलाइन क्या होता है, देखिए जब बहुत सारा सिंक होल हम्म, एक साथ आके मर्ज कर जाए तो हमारा वो क्या फॉर्म करेगा, डोलाइंस होता है, ठीक है। हमारा जब बहुत सारा when several sink hole merges together तो हमारा वो क्या फॉर्म कर रहे हैं, डोलाइन। फिर उवाला कब होगा, जब बहुत सारे डोलाइन मतलब सेवरल डोलाइन एक साथ मर्ज या कोलैप्स कर जाएं तो उसको हम क्या बोलेंगे, उवाला। ये टर्म धीरे धीरे याद रखिए, मैं कैसे धीरे धीरे कैसे बढ़ रहा है। फिर पोल्जेस, सब खाली साइज का मैटर है भाई साहब, नहीं तो सब कुछ वही चीज़ है। हम्म? फिर पोल्जेस क्या होता है, व्हेन सेवरल उवाला, जब बहुत सारे उवाला जो हैं फिर हमारा वो merges partly due to faulting, तो क्या होगा, हमारा पोल्जे फॉर्म करेगा, जो कि हमारा which is very large flat floor depression होता है। तो पोल्जे आपको याद रखना है कि क्या है, फ्लैट फ्लोर डिप्रेशन है, और ड्यू टू फॉल्टिंग हमारा क्या हो रहा है, बहुत सारे उवाला एक साथ अगर आगे मर्ज कर जाते हैं तो वहाँ पर हमारा वो पोल्जे फॉर्म होगा, ओके। फिर हमारा लेपिस और कैरन, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर्स है जो कि हमारा कास्ट फीचर्स में देखने को मिलता है। तो आखिर ये होता क्या है, तो ये जो है एक सरफेस फीचर्स है, तो याद रखिएगा हमारे एक ऐसे फीचर्स हैं लेपिस और कैरन, ये हमारा एक सरफेस फीचर्स हैं जो कि हमारा फॉर्म कब होता है, अलोंग जॉइंटेड लाइमस्टोन। हम्म, ऐसे कि सपोज यहाँ एक लाइमस्टोन प्रेजेंट है, यहाँ एक प्रेजेंट है, यहाँ एक प्रेजेंट है, तो जॉइंटेड मतलब दोनों एक साथ जो जॉइंट है, पहले समझ लीजिए जॉइंट है, ठीक है। तो हमारा ये जो क्रैक्स जो मिल यहाँ पर प्रेजेंट रहता है, जॉइंट्स, जॉइंट्स में जैसे यहाँ पर जो क्रैक्स हमारा प्रेजेंट रहेगा हमारा, उसमें वाटर अगर फ्लो करेगा, और ये कि कंटिन्यूस वाटर फ्लो होने की वजह से क्या होता है, हमारा ये जो क्रैक्स मौजूद हैं ये धीरे धीरे क्या होंगे, हमारा ये वाइडनिंग होना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं, धीरे धीरे वाइड होना स्टार्ट हो जाएंगे क्रैक्स जो मौजूद थे यहाँ पर, ठीक है। तो इसी को हम और अल्टीमेटली किस टाइप का दिखेगा, वो इस टाइप का हमें दिखेगा। इस टाइप का मतलब जैसे यहाँ पर एक रॉक प्रेजेंट है, इस टाइप, इस टाइप, ठीक है, इस टाइप का हमें देखने को मिलता है, ऐसे लगे, लगेगा कि और फिर ऐसे ऐसे रॉक यहाँ पर ही रखा गया। तो इस टाइप के फीचर्स को मिलने क्या बोलेंगे, हमारा ये बोलते हैं कैरन बोलते हैं, ठीक है। और देखिए फिर हमारा ये जो लाइमस्टोन पेवमेंट का बोलेंगे, जब ये जो देखिए ये सब ब्लॉक जो प्रेजेंट है ना, अगर वो ऐसे इस टाइप के हमें दिखे, इस टाइप के फीचर्स में अगर हम दिखे, हम्म, कि यहाँ एक रखा हुआ है, यहाँ एक रखा है, यहाँ एक, यहाँ एक, यहाँ एक, यहाँ एक, तो इस टाइप के जैसा आपको लगे कि तो इसको हम क्या बोलेंगे, लाइमस्टोन पेवमेंट्स बोलते हैं। तो ये जो हमारा जो जॉइंट्स प्रेजेंट था, and large joints, and large joints मतलब जैसे हमारा ये रॉक प्रेजेंट है ना, हम्म, देखिए ये जो रॉक प्रेजेंट है, तो इसकी वजह से यहाँ क्रैक में जो मौजूद हुआ, तो ये जो जॉइंट बढ़ रहा था मतलब जो था, हम्म, तो ये जो जॉइंट हुआ एंड लार्ज जो जॉइंट हुआ है, इसे हम क्या बोलते हैं, ग्राइक्स बोलते हैं। और आइसोलेटेड ये जो ब्लॉक्स प्रेजेंट है हमारा, इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम क्लिंट्स बोलते हैं। तो ये जो टर्म है काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारा, तो आप इसको याद रखिएगा, ठीक है। तो ये जो रॉक हमारा प्रेजेंट हुआ, क्या बोला मैं, ये जो रॉक प्रेजेंट है इसमें हमारा अगर इसका जो है डिस्टेंस अगर बढ़े, हम्म, वो जॉइंट जो था, ये जो प्रेजेंट था, अगर वो वाइडनिंग हो रहा है, तो वो वाइडनिंग जो हो रहा है जॉइंट, ये जो जॉइंट है इसी को हम बोलते हैं ग्राइक्स बोलते हैं। और फिर हमारा जो आइसोलेटेड रेक्टेंगुलर ब्लॉक्स जो बनते जा रहा है, इसे हम क्या बोलेंगे, क्लिंट्स बोलते हैं। तो आप इस बात को याद रखना पड़ेगा। और फिर ह्यूम्स और पेपिनो हिल्स, ये हम क्या बोलते हैं, कैसे होता है, ये एक टाइप का रेसिडुअल हिल्स हैं जो कि हमारा मतलब मतलब कैसे फॉर्म होंगे, फाउंड कहाँ पर पाए जाएंगे, on the floor of the polje. हम्म, ये पोलजे आखिर क्या होते हैं उसको भी हम देख लेंगे आगे। तो वहाँ पर क्या होंगे, रेसिडुअल हिल्स, इस टाइप के थोड़ा मोटा हिल टाइप का हमें देखने को मिलेगा हमारा पोलजे के मतलब सरफेस पे, ठीक है। तो पोलजे हम क्या पढ़े थे, पोलजे क्या हो रहा था, जब बहुत सारे सेवरल युबाला अगर आके हमारा मिल जा रहा था तो उसको वहाँ पर फ्लैट फ्लोर डिप्रेशन जो होता है वहाँ पर फिर हमारा पोलजे फॉर्म हो रहा था, ठीक है। तो अगर हम इस डायग्राम में देखें, वेट, हाँ देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, डोलाइन, डोलाइन हो गया, पोनोर। ये पोनोर क्या होता है पहले देख लीजिए, पोनोर भी तो जैसे एक टाइप का छेदा हो गया, हम्म, तो यहाँ पर जैसे पानी गया ना तो डायरेक्ट ही वो नीचे आ जाएगा पानी सरफेस पे। तो इस टाइप के फीचर्स को हम क्या बोलते हैं, पोनोर बोलते हैं। तो वहाँ पर ही कुछ होगा नहीं, पानी ऐसे नीचे गया, एक तो छेदा टाइप का प्रेजेंट है, तो भाई साहब ऐसे हमारा चूहा लोग छेदा कर देते हैं या कुछ भी चीज मतलब होता है नहीं है, तो इस टाइप का क्या हो गया, हमारा पूरा ही नीचे पानी आ जाएगा। लेकिन चूहा लोग नहीं करते हैं ये, उस बात से रिलेट मत कीजिएगा, बस मैं आपको बता रहा हूँ। तो पोनोर इस टाइप के फीचर्स को हमारा बोलते हैं। फिर डोलाइन क्या हो गया समझ गए आप। फिर उभाला बताया मैं आपको, हम्म, जब बहुत सारे डोलाइन एक साथ मिल जाएंगे तो उभाला बनाएंगे। फिर हमारा सिंकिंग होल से बहुत सारा मिल जाएंगे तो हमारा फिर वो डोलाइन बनाएंगे। फिर डोलाइन बहुत सारे मिल जाएंगे तो उभाला बनाएंगे। फिर उभाला बहुत सारे हमारा मिल जाएंगे, सेवरल कंबाइंस हो जाएंगे, फिर हम पोलजे बनाएंगे। तो सबसे साइज में अगर पूछा जाए तो इस साइज में भी आ सकता है, अकॉर्डिंग टू साइज यहाँ पर इसको हमारा डिनोट कीजिए। तो सबसे पहले आप क्या बोलेंगे, हम्म, पोनोर सिंक होल्स जो है हमारा, पोनोर सिंक होल्स, फिर हमारा डोलाइन, उभाला, पोलजे, ठीक है। तो इस टाइप के फीचर्स को आप बोलेंगे, ठीक है। फिर हो गया ना हमारा लाइमस्टोन।
पेवमेंट हमारा देखिए लाइमस्टोन पेवमेंट में ये जो रेक्टेंगुलर ब्लॉक्स टाइप का बन जाएगा, इसको हम क्या बोलते हैं, क्लिंट्स बोलते हैं। और फिर हमारा जो इसके बीच में जो रेक्टेंगुलर ब्लॉक्स ब्लॉक्स के बीच में हमारा जो जॉइंट्स प्रेजेंट है तो उसे हम क्या बोलेंगे, उसे हम ग्राइक्स बोलते हैं। तो ये फीचर्स हमारा हो गया। फिर अंडर सरफेस में यहाँ पर फिर हमारा आ जाएगा ये स्टेलेक्टाइट स्लेगमाइट, तो उसको हम आगे पढ़ेंगे। अभी हम क्या पढ़े थे, एक तो मैं बताने वाला था जो, आ, एक मिनट, हाँ वो रेसिडुअल हिल्स पोल्जी में देखिए, पोल्जी में क्या होता है ना, ये छोटा छोटा एक रेसिडुअल हिल्स टाइप का आपको देखने को मिलेगा, तो इसी टाइप को आप ह्यूम्स इसको बोलते हैं, ठीक है, पेपिनो हिल्स। ओके नाउ फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो देखिए इस फीचर्स जो है ना, ये जो फीचर्स है कास्ट टावर्स क्या है, कास्ट कोन्स, तो ये जो टर्म है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको याद रखना पड़ेगा। केव इन कास्ट टावर, ठीक है, तो ये जो है इसको आपको याद रखना है कि वो हमारा भाई साहब कास्ट प्लेटफॉर्म में आते हैं और इतना ही मेनली हमारा इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। और फिर देखिए हमारा एक आता है टर्म सिनोट्स आता है, तो ये क्या होता है ना, ऐसे यहाँ पर ही वाटर यहाँ पर ही मेनली जा रहा है, हम्म, तो अचानक से यहाँ पर ये धंस गया। अब जब धंस गया तो यहाँ पर जो है पूरा अंडरग्राउंड पूल टाइप का बन जाता है, हम्म, तो पूल बन गया अंडरग्राउंड पूल, तो उसी को हम सीनोट्स बोलते हैं। आगे देख लेंगे वो क्या हो रहा है क्या नहीं, फिर हम डायरेक्ट अभी देखते हैं यहाँ पर क्या फिर इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। ओके, तो अभी आप समझ गए होंगे, इन प्लेसेस ग्राइक्स ग्रो लार्ज, ठीक है, जहाँ पर मतलब जॉइंट हमारा जो रॉक रेक्टेंगुलर पेवमेंट जो रॉक प्रेजेंट था ना, उसके बीच में जो क्रैक्स और जॉइंट्स है उसे हम ग्राइक्स बोल रहे थे। तो अगर वो ग्राइक्स जो है हमारा वो लार्ज हो जाए, बहुत ही मतलब बड़ा हो जाए, to form a topography of aligned और क्रिस क्रॉसिंग कॉरिडर्स, तो वो लार्ज ग्राइक्स को हम क्या बोलेंगे, बोगास बोलते हैं, कॉरिडर्स बोलते हैं, जान जोन्स बोलते हैं, स्ट्रीट्स बोलते हैं। तो इस बात को आपको याद रखना पड़ेगा। ओके, फिर हमारा प्लेटिया क्या हो गया, grike while recession produce square shaped और box valley and large close depression, इसे हम प्लेटिया बोलते हैं, जो कि हमारा उसको क्लिंट भी मिली था वो। हम्म, तो कॉरिडोर कास्ट लैंडस्केप जो है उसे हम लेब्रिनिस कास्ट, कॉरिडोर कास्ट, ये सब हमें मिलने सब देखने को मिला। Okay fine, now it is a large scale clint and grind terrain but may have a complex tree of development. Okay fine, समझ गए ना आप। फिर हमारा देखिए पिनेकल कास्ट और सिलिन, ये क्या होता है, सिनिल, सिनी, सिलिन मतलब होता है स्टोन फॉरेस्ट। भाई साहब मतलब स्टोन फॉरेस्ट मतलब क्या होगा, सिर्फ स्टोन स्टोन ही प्रेजेंट रहेंगे, पेड़ प्रेजेंट, जैसे पेड़ प्रेजेंट रहे ट्री फॉरेस्ट से बोलते हैं, अमेजन फॉरेस्ट, तो वहाँ पर सिर्फ भाई सब tree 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 present है। तो हमारा यहाँ पर क्या होगा, सिर्फ स्टोन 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 इस टाइप से प्रेजेंट होते हैं, तो इसका ये भाई साहब जड़ है <laughs> जड़ है नहीं वो सब बोल रहा हूँ, ठीक है, समझ गए। ओके फाइन, नाउ हमारा ये क्लियर हो गया।
हाँ अभी हमारा देखते हैं जियोड क्या होता है, फिर कंकर। जियोड क्या है, ये हमारा रॉक में कैविटी प्रेजेंट रहता है जो कि हमारा किससे लिंक होता है, क्वार्ट्ज क्रिस्टल से प्रोजेक्टिंग टुवर्ड्स द सेंटर, ठीक है। तो आप जो टर्म है हमें मिल रही है हमारा ये सेडिमेंटोलॉजी में पढ़ लेंगे क्या है क्या नहीं, थोड़ा सा मतलब इसके बारे में आइडिया रखिए। फिर कंकड़, कंकड़ क्या होता है तो पहले से आपको पता ही होगा, ये एक लूज ग्रेवल्स, मतलब कंकड़ क्या होता है, छोटा छोटा पत्थर जो होता है हम बोलते हैं ऐसी कंकड़ तो हिंदी में बोलते हैं, तो वही चीज़ मेनली होता है। तो ये लूज ग्रेवल्स और एलुवियम होते हैं तो इसे हम कंकड़ बोलते हैं, ठीक है। फिर हमारा जो सीनोट्स, सबसे पहले सीनोट्स देख लीजिए, ये एक अंडरग्राउंड पूल्स है which are flooded and deposited during interglacial time. ये जो है टर्म याद रखिएगा, ये कब फॉर्म होते हैं, हमारा इंटरग्लेशियल टाइम में, जब मतलब हाई सी लेवल में देखने को मिलता है, तो उस दौरान हमारा ये अंडरग्राउंड पूल्स जो है डेवलप होंगे। ओके, तो हमारा फिर देख लेते हैं स्टेलेक्टाइट, स्टेलेगमाइट, पिलर्स, फ्लोस्टोन्स, आखिर ये सब होते क्या हैं। तो जैसे ही हमारा when calcium carbonate super saturated हो जाता है तो उस कंडीशन में क्या होता है, सॉल्यूट्स जो हमारा वाटर में प्रेजेंट हैं वो हमारा जो रॉक है वहाँ पर उसको स्टार्ट मतलब स्टार्ट प्रेसिपिटेटिंग, वो मतलब सॉरी सॉलिड्स जो हमारा वाटर प्रेजेंट है वो प्रेसिपिटेटिंग करना स्टार्ट कर देगा। तो उस कंडीशन में जो लैंडफॉर्म डेवलप होगा वो हमारे क्या क्या होंगे, स्टेलेक्टाइट, स्टेलेगमाइट, पिलर, फ्लोस्टोन। तो ये जो स्टेलेक्टाइट क्या होता है ना, तो देखिए स्टेलेक्टाइट ये टर्म होता है मेरे लिए हमारा कंफ्यूजिंग हो जाता है कि भाई साहब ये ऊपर से आ रहा है या नीचे से आ रहा है, किस टाइप का पता तो रहता है दोनों, मतलब स्टेलेक्टाइट और स्टेलेगमाइट ऊपर का फीचर्स होता है कि नीचे का फीचर्स होता है। तो हमारा ये स्टेलेक्टाइट को याद कैसे करेंगे, तो देखिए आप जो माइट, माइट मतलब मैट समझ लीजिए, ठीक है, माइट दिमाग नीचे से ही आता है भाई साहब, नीचे नीचे घुस घुस के आते हैं, हम्म? तो माइट जो मैट हम्म, नीचे ही लटकाते हैं, तो हमारा ये नीचे से जो नीचे से जो ज़मीन का फीचर्स यहाँ पर डेवलप होगा हमारा, तो उस टाइप को क्या बोलेंगे, स्टेलेगमाइट बोलेंगे। और स्टेलेक्टाइट, टाइट जो हो गया हमारा, मतलब टाइट है भाई साहब, तो ऊपर टाइट होकर लटका हुआ है चमगादड़ के जैसा, ठीक है, तो स्टेलेक्टाइट उसको बोलेंगे। तो डाउनवर्ड ग्रोइंग जो हमारा फीचर्स होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, हमारा स्टेलेक्टाइट बोलते हैं। स्टेलेगमाइट कब बोलेंगे, जब हमारा ये अप ग्राउंड फीचर होगा, ग्राउंड से ऊपर जो यहाँ पर फीचर्स हमारा डेवलप हो रहा है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, स्टेलेगमाइट बोलते हैं। फिर हमारा वैसे पिलर, पिलर कब बोलेंगे, जब हमारा देखिए एक स्टेलेक्टाइट हो गया और एक स्टेलेगमाइट हो गया यहाँ पर देखिए, तो जो ये दोनों फीचर्स अगर हमारा ज्वाइन हो जाते हैं तो ये जिसके वजह से हमारा ज्वाइन होंगे ये फीचर्स, तो इसको हम बोलने बोलते हैं पिलर्स बोलते हैं, ठीक है, तो इसी को हम बोलते हैं पिलर्स। और ये जो फीचर्स हमारे डेवलप होते रहते हैं तो उस दौरान हमारा बहुत सारा रॉक जो है छोटा मोटा मतलब जो इधर है तो स्टोन टाइप के यहाँ पर पड़े रहता है, तो उसी को हम बोलते हैं फ्लो स्टोन्स बोलते हैं। तो आप इस बात को याद रखिएगा, ओके। तो स्टेलेक्टाइट और स्टेलेगमाइट ये दोनों को हम क्या बोलते हैं, ड्रिप स्टोन बोलते हैं। तो जो है ये तो पहले ही बोला था मैं आपको बताऊंगा, हम्म, तो इसको हम क्या बोलते हैं, ड्रिप स्टोन बोलते हैं, जो कि हम पढ़ चुके हैं। फिर देखिए ये जो चारों फीचर्स हैं, stalactite, stalagmite, pillars, flowstone, इसको हम क्या बोलते हैं, स्पीलियोथैम्स भी बोलते हैं, ठीक है, स्पीलियोथैम्स। और स्पीलियोलॉजी क्या होता है पता है, speleology study of scientific study of caves. Caves के बारे में अगर आप साइंटिफिक स्टडी करते हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे, स्पील स्पीलियोलॉजी, ठीक है। नाउ हमारा ड्रॉप स्टोन, देखिए ड्रिप स्टोन के जैसा ही तो है, लेकिन हमारा ये देखिए एक ग्लेशियल फीचर है। हमारे ये कास्ट में पढ़ रहे हैं लेकिन हमारा पहले बताया नहीं था इसीलिए। तो ड्रॉप स्टोन क्या होता है, हमारा ये ग्लेशियल फीचर है। तो हमारा ये कब अकर होगा, it occurs when a stone जो कि हमारा इनकॉर्पोरेट है एक आइसबर्ग और आइस शीट में। जैसे सपोज कीजिए आइसबर्ग है, हम्म, तो इसमें हमारा अगर स्टोन इनकॉर्पोरेट हो जाए और आइस शीट जब हमारा फॉल हो या फिर जब वो मेल्ट हो जाए, तो उस दौरान क्या होगा, ये जो ब्लॉक है the block settles through the water column and lands on the sediment beneath. और जो सेडिमेंट होगा फिर कंटिन्यू हमारा करना कर देगा, continue deposit and covers the stone, ठीक है। तो इस टाइप के फीचर्स को हम ड्रॉप स्टोन होता है, तो मेनली ड्रॉप स्टोन क्या होता है आप इसको जान लीजिए, ग्लेशियल फीचर है मेनली। और फिर हमारा ये जो ड्रॉप स्टोन है ये किस क्या काम आता है, किस लिए काम आता है, it is use to substantiate the presence of cool climatic phases in the geological record. Okay, ठीक है, समझ गए होंगे उम्मीद है मुझे। नाउ हमारा ये सब हो गया। तो वाला क्या हो रहा है मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। तो वाला कंपाउंड सिंक होल्स और complex depressions composed of more than one hollow. तो ये सब आप देख लीजिएगा क्या हो रहा है क्या नहीं। तो मेनली जो टर्म है ना, एग बॉक्स टोपोग्राफी या फिर किस में आ रहे हैं, ऑन थिक लाइमस्टोन क्या होता है, जहाँ पर वाटर टेबल जो काफ़ी डीप होता है और सॉल्यूशनल सिंक होल्स यहाँ पर ही पंच डाउन हो जाएंगे, फिर हमारा क्या फॉर्म करते हैं, एग बॉक्स टोपोग्राफी, जिसे हम क्या बोलते हैं, चाइना में फेंग कॉन्ग भी बोलते हैं, ठीक है। फिर पॉलजे, पॉलजे क्या होता है, पॉलजे एक लार्ज यूजुअली इलोंगेटेड और क्लोज डिप्रेशन है जिसका फ्लैट फ्लोर होता है। फिर हमारा पोनोर्स में आपको बता दिया था, पोनोर्स क्या होता है, जहाँ पर डायरेक्ट पानी आके भाई साहब गिर जाएंगे। ओह कहाँ गया, वेट, हाँ हो गया। फिर हमारा जो पोल, पोनोर हो गया, the flood occur because the ponors can not carry the water away fast enough. तो जो पोनोर तो छोटा साइज में रहता है, तो मतलब वाटर जो है मतलब बहुत अगर अमाउंट में आया तो इसको जल्दी पानी यहाँ नीचे आ नहीं सकता है, तो इसी की वजह से हमारा फ्लड भी आ जाता है। तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा। तो ये पोलजा जो होता है, पोलजा में आपको बताया था जो बहुत सारा अगर युवाला आके मिल जाए तो हमारा पोलजा बनाएंगे। तो पोलजा हमारा mainly in three basic kinds में आता है, वाटर पोलजा, स्ट्रक्चर पोलजा और बेस लेवल पोलजा। तो उतना आपको याद रखने की दरकार नहीं है, लेकिन थोड़ा सा बस याद रखिएगा कि आखिर ये होते क्या क्या है। फिर कास्ट विंडो तो हम पढ़ ही चुके थे क्या हो रहा है। हम्म, तो आप जो टर्म है थोड़ा मोड़ा याद रखिएगा, मैं आपको बस बता दे रहा हूँ आपको क्या याद रखना है, बस इतना ही इंपॉर्टेंट था हमारा, जितना मैं आपको बताया ना उतना ही मेनली हमारा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। और भी मैं जो बता रहा हूँ वो एक्स्ट्रा थोड़ा मोड़ा है वो जो आपका मेनली आ सकता है। हम्म, ओके, सो देख लेते हैं यहाँ पर जो टर्म है कुछ कुछ आप देख लीजिएगा। Two types of cone karst, किस टाइप के कास्ट होते हैं, तो बहुत सारे जो कास्ट लेवल हैं वो भी हम थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। हम्म, फिर हमारा ब्लाइंड, हाँ ये थोड़ा सा मे बी इंपॉर्टेंट हो सकता है, ब्लाइंड वैली और हाफ ब्लाइंड वैली। ये क्या होता है देखिए, जैसे सपोज यहाँ पर एक वैली मौजूद है, हम्म, वैली ऐसे जा रहा है जा रहा है, अचानक से यहाँ पर एक गड्ढा एक टाइप का मिल जाता है, जितना पानी होगा भाई साहब ये जितना इधर जो है सारा पानी इधर ही आ जाते हैं, ठीक है। तो इस टाइप को हम बोलते हैं ब्लाइंड और half blind valley. Blind valley ये हो गया, हम्म, फिर यहाँ पर जो हो रहा है ये हाफ ब्लाइंड, इस टाइप के फीचर्स को हम क्या बोले हमारा ये बोलते हैं। ओके, क्लियर होगा उम्मीद है मुझे।
तो एक बार डेफिनेशन देख लीजिए क्या हो रहा है। When large enough the underground conduits take all the flow at normal stages but cannot accommodate flood discharge, which ponds behind the step and eventually oversleeps it. The resulting landform is a half blind valley. Okay, fine. तो फिर हमारा ब्लाइंड वैली क्या हो गया? If a stream cuts its bed far enough hmm, and enlarges its underground core so that even flood discharges sink through it, a blind valley is created that is closely abruptly at its lower end by a cliff or slope facing up the valley. Blind valley carry perennial और इंटरमीडिएट स्ट्रीम्स, पहले जानते हैं हमारा ऑब्वियसली पानी हमेशा ही आना चाहिए उसमें। फिर which sinks at their lower ends और they may be dry valley. Okay fine, now ये हमारा क्लियर हो गया सब क्या है क्या नहीं है। स्टीप हेड्स, तो स्टीप हेड को क्या बोलते हैं? पॉकेट वैली बोलते हैं, ठीक है। तो स्टीप हेड मतलब यहाँ पर स्टीप टाइप का यहाँ पर रहेगा कुछ कुछ, तो उस टाइप का याद रखिए। फिर ड्राई वैली, ड्राई वैली क्या हो रहा है? Are much like regular river valley save that they lack surface stream channels on their floors. Okay fine, तो ये भी हमारे लिए थोड़ा सा ये हो जाता है, थोड़ा मोड़ा आप देख लीजिएगा टर्म तो बस। और मिंडर केव्स, ये सब पहले जानते हैं, तो जैसे मिंडर तो जानते हैं कैसे होता है, अलग अलग शेप का यहाँ पर होगा, तो उस टाइप का यहाँ पर केव भी बनते हैं, तो उसको मिंडर केव्स बोलते हैं भाई साहब। फिर हमारा टूफा, ट्रेवेटाइन, कैल्सिंटर, ये काफ़ी क्या थोड़ा टर्म है, इसको देख लेते हैं। तो पोरस एक्यूमुलेशन जो होता है कैल्शियम कार्बोनेट का डिपॉजिट किसकी वजह से डिपॉजिटेड फ्रॉम स्प्रिंग, रिवर और lake water in association with plant, तो उसको हम क्या बोलते हैं? टूफा। फिर हमारा कॉम्पैक्ट क्रिस्टलाइन और often banded calcium carbonate deposits जो हमारे हो रहे हैं, जो हमारे पेस्टेड कैसे होते हैं? फ्रॉम स्प्रिंग, रिवर और लेक वाटर, तो इसे हम क्या बोलेंगे? ट्रेवेटाइन और समटाइम्स कैल्सिंटर। ओके, फिर हमारा कास्ट फीचर्स जो हमारे क्वार्जाइट में डेवलप हो रहे हैं, तो वो किस टाइप के हो रहे हैं, क्या हो रहे हैं, हम्म, वो क्या। फिर bollard shaped rocks, bollard shaped rock कैसे होते हैं? इस जिस रॉक दिख रहा है आपको, हम्म, इसको हम क्या बोलते हैं? बोलार्ड शेप्ड रॉक्स बोलते हैं, देख लिया। ओके, फिर हमारे यहाँ पर एक थोड़ा इंपॉर्टेंट टर्म आता है, वो आता है propose sequence of events leading to bollard rock. किस तरीके से हमारा बोलार्ड रॉक फॉर्म हो रहे हैं। तो पहला जो होता है पॉलीगोनल क्रैक्स हमारे यहाँ पर डेवलप होते हैं, हम्म, इन ए केस हार्डेंड सरफेस, जिस कि हमारा that act as avenue of weathering. फिर वहाँ से ये हो गया, तो यहाँ से धीरे धीरे वेदरिंग करना स्टार्ट करेगा कि नहीं करेगा, तो धीरे धीरे जब वेदरिंग करना यहाँ से स्टार्ट करेगा तो इस टाइप का फीचर बन जाएगा। फिर धीरे धीरे यहाँ पर क्या होगा, ये जो फीचर्स है ये मतलब एनलार्ज करते जाएंगे। हम्म, तो further weathering removes the edges of the polygonal blocks and deepens and widens of the cracks. ठीक है, तो आप इसको याद रखिएगा। ओके, तो हमारा ये हो गया भाई साहब क्या चीज़ बोलार्ड रॉक किस तरीके से फॉर्म हो रहा है, तो हमारा ये भी क्लियर हो गया। और फिर हमारा बाडोस केव्स, ये सब क्या क्या हैं, तो three main type of phreatic vadose और वाटर टेबल केव्स होते हैं। सबसे पहले हमारा vadose cave that lie above the water table in the unsaturated vadose zone. फिर हमारा वाटर टेबल और एपीफ्रेटिक और शैलो phreatic caves lie at the water table. फिर phreatic caves below the water table where the cavity and caverns are permanently filled with water. तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा इसको देख लीजिएगा। फिर स्पिलियोजेंस, स्पिलियोजेंस क्या होता है, जो हमारा केव फॉर्म होगा बाय वेदरिंग और वाटर और विंड इरोजन की वजह से, उसे हम क्या बोलेंगे, स्पिलियोजेंस बोलते हैं। हम्म, जैसे कि हमारा current marking, pot holes, rock mills, रॉक पेंडेंट, स्कैलॉप्स, इस टाइप का फीचर्स हैं उसको हम क्या बोलते हैं, स्पेलियोजेंस। तो आप स्पेलियोजेंस क्या हो रहे हैं थोड़ा सा याद रखिएगा, ठीक है। फिर हमारा इंपॉर्टेंट आ जाता है स्पेलियो, ये सब पढ़ चुके हैं, ओके। फिर ड्रिप स्टोन, फ्लो स्टोन, ये भी क्या हो रहा है इसको भी देख चुके हैं। स्टेलेगमाइट क्या हो रहा है वो भी देख चुके हैं। कॉलम, देखिए हमारा जो वो जो पिलर्स था ना, पिलर्स को हम कॉलम्स ही बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ जो टर्म है कॉलम लिखा हुआ है, तो आप इसको भी याद रखिएगा। A column forms where an upward growing stalagmite joins a downward growing stalactite, okay fine. Now ये भी हो गया हमारा क्लियर। फिर draperies, water trickling down sloping walls और under tapering stalactite produces draperies. तो ये किससे रिलेटेड है, स्टेलेक्टाइट से रिलेटेड है। तो आप इस टर्म को भी याद रखिएगा कि हमारा ये क्या हो गया, ड्रेपरीज, ओके। फिर हमारा which may be a single crystal thick variety with coloured bands को हम बैकॉन बोलते हैं। Flowstone sheets are general sheets of flowstone laid down over the walls and ceilings, okay fine, ये भी क्लियर हो गया। फिर एसेंट्रिक फॉर्म्स, ये सब जो हेलेक्टाइट, बोट्राइडल फॉर्म, एंथोडाइट्स, ये सब जानते ही होंगे। मून मिल्क और रॉक मिल्क, ये क्या होता है थोड़ा सा इसको देख लीजिए। तो मून मिल्क और रॉक मिल्क जो ये soft white plastic moist form of calcite होते हैं। तो ये कैल्साइट काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है कि हमारा क्या होता है, पूछा सकता है कि मॉइस्ट फॉर्म ऑफ कैल्साइट है और इनका शेप मेनली कैसा होता है, कॉलीफ्लावर शेप का होता है। तो आप इस जो टर्म है थोड़ा सा याद रखिएगा। फिर हमारे पहले ऊपर ऊपर का थोड़ा सा एक बार देख लीजिएगा, ठीक है, जो मैं अंडरलाइन किया हूँ। इसका पीडीएफ तो आपको टेलीग्राम मिल ही जाएगा। फिर हमारा पीसोलिथ्स और केप पर्ल्स, ये क्या है हमारे ये स्मॉल बॉल्स हैं जो कि हमारा रेंज कहाँ से होते हैं, from about 0.2 M M to 15 M M diameter. Form कैसे होते हैं, by regular accretions of calcite about nucleus such as sand grain, okay fine, ये भी हमारा हो गया। तो ये देखिए ये जो हमारा बुक है ना, इससे हमारा तो कंप्लीट हो गया। नाउ हमारा फिर ये जो SUMMERFIELD book है इसमें थोड़ा एक बार देख लेते हैं कि क्या इंपॉर्टेंट था हमारा। देखिए कि ये तो पहले उसी में अच्छे से दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा टर्म अच्छे से दिया हुआ है, कास्ट आखिर होता क्या है, तो आपको देख लीजिएगा। कास्टिफिकेशन, सूडो कास्ट, ये हमारा पहले ही पढ़ चुके हैं हम सब कुछ। फिर हमारा कैरेन, लेकिन देखिए यहाँ पर जो है classification of solutional microforms develop on limestone, तो हमारे एक स्टेप से यहाँ पर डेवलप हो रहे हैं, हम्म? और वही सब जो मैं आपको बताया था वहाँ पर भी वही सब दिया हुआ है, वहाँ पर अच्छा दिया हुआ है, तो आप वहाँ से देख लीजिएगा। फिर कैरेन क्या हो रहा है, कब डेवलप होगा, हम्म, ये हो गया कॉकपिट्स। इसमें जो कुछ कुछ टर्म्स है ना, जैसे कि मोगोट्स हो गया, सब थोड़ा एक बार देख लीजिएगा, इसमें थोड़ा सा अच्छे डेफिनेशन में दिया गया है, बस वही है। तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ क्या हो रहा है क्या नहीं है। टॉर्स, टॉर्स क्या होता है, rock outcrop which stand out on all sides from surrounding slopes, ठीक है, तो उसे हम क्या बोलेंगे, हमारा टॉर्स बोलेंगे, मतलब ठीक है। तो अभी आगे देख लेते हैं, आगे थोड़ा सा कुछ कुछ इंपॉर्टेंट है क्या। ड्यूरोक्रस्ट्स, ये क्या होते हैं, ड्यूरोक्रस्ट क्या होते हैं, ये एक हार्ड लेयर जो कि हमारा फॉर्म कहाँ पर होता है, in the weathering zone at और near the land surface as a consequence of the absolute और relative accumulation of particular components through the replacement और cementation of pre existing rock soil weathering materials और अनकॉन्सोलिडेटेड डिपॉजिट्स, थोड़ा ये सब टर्म है, थोड़ा एक बार बस देख लीजिएगा क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, मैं बस वही चाहता हूँ। ओके, फिर कैलक्रीट्स क्या होते हैं, सिलिसियस ट्यूरी क्रस्ट को हम क्या बोलते हैं, सिलक्रीट्स बोलते हैं, ठीक है। फिर कैल्शियम कार्बोनेट क्रस्ट को क्या बोलते हैं, कैलक्रीट्स बोलते हैं। फिर हमारा आयरन और एल्यूमिनियम रिच ड्यूरी क्रस्ट को हम क्या बोलेंगे, फेरिक्रीट और एलक्रीट बोलते हैं। तो फिर term laterite has been long used to describe iron and aluminium rich weathering deposits within the term with the the term bauxite refers to deposits containing economically extractable concentrations of alluvium. Many laterites and bauxites are however relatively weak material and the term ferricite and alcrete are reserved for the undated terms. तो ये जो टर्म है ना, मैं आपको चाहता हूँ बस आप ये याद रखें कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। हम्म? ये हो गया हमारा, ये इम्पोर्टेंट है और इसमें हमारा खास इंपॉर्टेंट कुछ है नहीं। फिर हमारा यहाँ पर थर्मोकास्ट एक आ जाता है। थर्मोकास्ट क्या है? थर्मोकास्ट एक टर्म है जो कि हमारा यूज होता है to encompass a variety of topographic depression, जो कि हमारा फॉर्म किससे हो रहे हैं, by the thawing of ground ice. पहले ही पढ़ चुका हूँ मैं, पढ़ा चुका हूँ। इट इज़ सो कॉल्ड क्यों होता है, because of the superficial resemblance of the landform produce to this characteristic of true karst, ठीक है, true karst terrain. In addition to the collapse of material into the space previously occupied by ice, thermokarst features may be significantly affected by flowing water released by thawing. Okay, फिर thaw lakes क्या होते हैं? तो thaw lakes are perhaps the most ubiquitous thermokarst. Hmm? Form and arguably one of the most characteristic landform of periglacial environment. फिर थॉ स्लम्स क्या हो गया? ये आर्कुएट बेपमेंट होते हैं जो कि हमारा फेस किसी करेगा down slope and form by the exposure and thawing of ground ice. फिर थर्मोसिक्स ये क्या हो गया? Thermocirques are thermocirques are large scale variants of thaw slumps form when retreating slopes intersect ice edges. ये हो गया। फिर LSS are major thermokarst depressions from 3 to 40 meter deep and 100 meter at to 15 kilometer across. ये टर्म थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ये भी हमारा हो गया। फिर बैक स्लोप, ये ये उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, फिर भी एक बार थोड़ा सा देखना चाहें तो इसे देख सकते हैं। ओके फाइन। नाउ हमारा रॉक ग्लेशियर सब जानते होंगे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो ये चैप्टर जो यहाँ से हमारा मेनली जो है कंप्लीट हो जाता है और हमारा कंप्लीट हमने कर लिया, हमारा कास्ट लैंडफॉर्म हमारा अच्छे तरीके से कंप्लीट हो चुका है। ओके, फिर हमारा ये सब हमारा सब अच्छे से कंप्लीट हो गया। ओके फाइन, नाउ हम इसको ख़त्म कर सकते हैं। नाउ नेक्स्ट हम क्या पढ़ेंगे इसको पहले देख लेते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं कोस्टल ओशन का। यहाँ पर फीचर्स जो है मेनली हमारा फिर से हमारा ऑलमोस्ट सब कंप्लीट हो जाएगा। फिर हमारा एक वॉल्केनिक लैंडफॉर्म बचेगा और ये ख़त्म करने के बाद हमारा गेट का सिलेबस पूरा ही कंप्लीट हो जाएगा। फिर टेक्टोनिक GEOMORPHOLOGY एक टॉपिक है, उसको मैं अच्छे तरीके से थोड़ा सा कवर कर दूंगा। ओके फाइन। नाउ हमारा गेट के अकॉर्डिंग अगर देखें तो हमारा ये जो टर्म है इसको मैं आपको पढ़ाऊँगा और वही सब है। वेदरिंग एक टॉपिक बचा, छोटा मोटा टर्म है, छोटा जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाएगा वो। तो ये जो है मेनली हमारा और दो टॉपिक है, वोल्केनिक लैंडफॉर्म और हमारा एक कोस्टल ओशन। तो उससे हमारा बहुत सारा टॉपिक जो है कवर होने वाला है। ओके फाइन, सो चलिए इसको ख़त्म करते हैं। Thank you very much for your patience. Okay.
और हाँ, अगर आपको अच्छा लगे तो आप इसको लाइक और सब्सक्राइब करके दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। ओके फाइन, अगर कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट में बता दीजिएगा। Fine, now thank you very much.